नमसकार दोस्तो आप सभी का हमारे इस नए वीडियो में एक वर फिर से हार्दिक सुवक्त है दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने बाला हूँ कि इपैन काड को अपडेट करने के लिए या फिर नया फिजिकल pen card बिनाने के लिए photo और signature का सही साइज कैसे बनाएंगे और दोस्तो अधार card और pen card का PDF का password कैसे हटाएंगे और अधार card और pen card का PDF का सही साइज कैसे बनाएंगे इस वीडियो मैं आपको बताने वाला हूँ तो चलिए दोस्तो बिनादेर के आज की इस वीडियो को सुरू करते हैं तो सबसे पहले दोस्तो आपको एक अच्छा सा photo जो हब किलिक कर लेना है उसके बाद दोस्तो आपको अपने signature का photo भी किलिक कर लेना है उसके बाद दोस्तो आपको अपने pen card और अधार card को PDF में डाउनलोड कर लेना है यदि आपको pen card और अधार card को PDF में डाउनलोड करना नहीं आता है तो आपको वीडियो के description में वीडियो का link मिलेगा आप बहाँ से उस वीडियो को देखकर अपने pen card और अधार card को PDF में डाउनलोड कर सकते हैं तो चली दोस्तो अब वीडियो को सुरू करते हैं तो दोस्तो अब आपको play store को open कर लेना है play store को open करने के बाद यहाँ पर दोस्तो आपको search करना है from photo maker जैसे दोस्तो आप search करेंगे आपके सामने दूसरे नंबर पर एक application आजाएगी आपको इस application को अपने mobile में download कर लेना है तो दोस्तो इस application को मैंने पहले से download कर लिया है अब आपको इस application को open करना है open करने के बाद आपको यहाँ पर अलो की ओपर click कर देना है उसके बाद आपके सामने इस तरह का interface आजाएगा यहाँ पर आपको select template के ओपर click करना है जैसे दोस्तो click करेंगे अब यहाँ पर आपको search वाले option में search करना है pen card जैसे दोस्तो आप search वाले option में pen search करेंगे आपके सामने pen card nstl photo आजाएगा आपको इस बाले option में click कर देना है जैसे click करेंगे आप यहाँ पर आपको select file के ओपर click करना है उसके बाद आपके सामने gallery जो आप open हो जाएगी अब यहाँ पर आप जिस भी photo का सही साइज बनाना चाहते हैं उस photo को आपको यहाँ बाद select कर लेना है अब यहाँ पर आपको यहाँ पर एक option में लेगा यहाँ से आप अपनी photo को adjust कर जकते हैं जब आपका photo adjust हो जाएगा उसके बाद यहाँ पर आपको tick वाले option में click कर देना है उसके बाद यहाँ पर आपको इस arrow वाले option में click करना है तो दोस्तों अब आप यहां पर देख सेते हमारी जो photo है वो यहां पर gallery में save हो चुकी है और इस photo का size है वो 18KB है यह pen card को update करने के लिए photo का size है वो 50KB से कम होने चाहिए तो यहां पर हमारी photo है वो 18KB की है तो हमारी photo यहां पर generate हो गई है अब यहां पर आपको home page में आ जान है अब यहां पर आपको signature का size बनाना है तो आपको यहां पर search वाले option में pen search कर देना है जैसे pen search करेंगे यहां पर आपको pen card nsdl signature का option आ जाएगा आपको signature वाले option में click करना है उसके बाद select file में click करना है उसके बाद signature का जो फोटो आपने click किया है उस photo को यहां पर select कर लेना ह अब यहाँ पर आपको फोटो है यहाँ से अड़ेस्ट कर लेना है उसके बाद जब आपका फोटो अड़ेस्ट हो जाएगा उसके बाद यहाँ पर आपको टिक वाले उप्सन में क्लिक कर देना है उसके बाद फिर से आपको एरो वाले उप्सन में क्लिक करना है उसके बाद देख सेते हैं इस photo को जो size अब 9 के भी बना है इस तरह से आप यहाँ पर pen card के लिए signature का सही size बना सकते हैं तो दोस्तो फोटो और signature का सही size कैसे बनाते हैं ये मैंने आपको बता दिया अब दोस्तो मैं आपको बताऊँगो कि अधार का पीडियेफ और पैन का पीडियेफ का सही साइज कैसे बनाना है तो दोस्तों यहाँ पर आपको अपने मोबाइल में Chrome राउजर को open कर लेना है यहाँ पर दोस्तों आपको simply search कर देना है small PDF जैसे दोस्तों आप यहाँ पर small PDF search करेंगे आपके सामने small PDF की website आजाएगी इस website को आपको अपने मोबाइल में open कर लेना है अब दोस्तों यहाँ पर आपको explore all PDF tools इस बल्य option में आपको click कर देना है जैसे दोस्तों click करेंगे आप यहाँ पर आपको सबसे last में चले जाना है तो दोस्तों सबसे last में आएंगे यहाँ पर आपको एक option नमलेगा unlock PDF तो दोस्तों आपको यह option जो आप ढूंड लेना है और यहाँ पर आपको unlock PDF की उपर click कर देना है जैसे आप unlock PDF की उपर click करेंगे अब यहाँ पर आपको choose file का option में जाएगा आपको Choose File में क्लिक करना है, जैसे आप Choose File में क्लिक करेंगे, जो आपने अधार काड और Pen Card का PDF डाउनलोड किया था, उस PDF को आपको यहांपर सिलेक्ट कर लेना है, तो सबसे पहले मैं अधार का PDF सिलेक्ट कर लेता हूं, अब यहांपर आपका जो PDF है यहां से अपलोड हो अब यहांपर आपको अपना PDF का पासवर्ड डाल देना है, तो दोस्तों आपके PDF का जो भी पासवर्ड है वो आपको यहांपर एंटर कर देना है, तो दोस्तों यहांपर मैंने PDF का जो पासवर्ड है वो यहांपर एंटर कर दिया है, अब यहांपर आपको Really Unlock के उपर क्लि कर देना है जैसे क्लिक करेंगे अब आपको फॉटार वेट करना है उसके बाद आपके जो फाइलै वह यहां पर यहां पर देख सेते हैं हमारा ओधार है वो यहां पर compress हो गया है और यहां पर इसका जो साइज है 149 के भी बन गया है अब यहां पर आपको इस अधारकाड को डाउलोड करना है तो आपको यहां पर डाउलोड के ओपर क्लिक करना है और आपका जो अधारकाड है वो यहां पर डाउलोड हो जाएगा तो दोस्तों देख से दे हमारा जो अधार काड़ है वो यहाँ पर डाउनलोड हो चुका है और इसका जो सही साइज है 149 के भी बन गया है तो दोस्तो इसी तरह से आपको pen card का जो PDF है उसका सही साइज बना लेना है तो दोस्तो अब मैं आपको बताऊँगा pen card के PDF का सही साइज कैसे बनाना है अब यहाँ पर आपको फिर से इस वाले option में क्लिक कर देना है जैसे आप इस option के उपर क्लिक करेंगे अब यहाँ पर आपको निचे के साहर में स्क्रोल करना है यहाँ पर आपको एक option मिलेगा उसके बाद यहाँ पर आपको अनलोग PDF के उपर क्लिक करना है जैसे अब अनलोग PDF के उपर क्लिक करेंगे आपके PDF का जो भी पासवर्ड है वो आपको यहाँ पर एंटर कर देना है उसके बाद यहांपर आपको compress PDF के उपर क्लिक कर देना है उसके बाद दोस्तों आपका जो PDF है इस तरह से आ जाएगा उसके बाद यहांपर आपको choose compression के उपर क्लिक करना है जैसे आप क्लिक करेंगे तो दोस्तो इस PDF को डाउनलोड करने के लिए आपको यहाँ पर डाउनलोड के ओपर किलिक करना है जैसे आप डाउनलोड के ओपर किलिक करेंगे आपका जो PDF है वो यहाँ पर आपके गैलरी में डाउनलोड हो जाएगा तो दोस्तो इस तरह से जो होब आप यहाँ पर अपने अधार कार्ड और पैन कार्ड का जो PDF का सही साइज है वो बना सकते हैं तो दोस्तो इस प्रकार से आपको यहाँ पर अपने सभी डोकॉमेंट्स का सही साइज बना लेना है उसके बद दोस्तों आपको डोकॉमेंट्स को अपलोड करने में कोई भी प्रोब्लम नहीं होगा दोस्तों वीडियो आपको अच्छे लगी है तो वीडियो को लाइक, शियर एंड चैनल को सब्सक्राइब जिरूर करें